क्या Sridevi अपनी बेटी Janhvi को अदाकारा बनाना नहीं चाहती थी? Janhvi Kapoor कितनी पढ़ी लिखी हैं? अदाकारा का बड़ा एतराफ। बॉलीवुड की आनजहानी अदाकारा Sridevi की बेटी Janhvi Kapoor ने 2018 में रिलीज होने वाली अपनी पहली फिल्म Dhadak से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। अब तक वो मुतअद्दिद फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखा चुकी हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अदाकारा की वालिदा आनजहानी लेजेंडरी Sridevi नहीं चाहती थी कि जाह्नवी अदाकारा बने, बल्कि वो अपनी छोटी बेटी खुशी को अदाकारा बनाने के हक में थी। जी हाँ, बिल्कुल ये हकीकत है। Janhvi Kapoor की पहली फिल्म के प्रोड्यूसर के बकौल Sridevi काफी परेशान थी। अगरचे वो अपनी बेटी जाह्नवी की अदाकारी के हवाले से परेशान थी, ताहम साथ ही वो उन्हें अदाकारी के लिए तैयार भी कर रही थी, क्योंकि उन्हें अंदाजा था कि शोबिज़ के लोग दोनों माँ और बेटी की अदाकारी का मवाजना करेंगे। बदकिस्मती से Sridevi अपनी बेटी की पहली फिल्म देख ना पाई, क्योंकि फिल्म Dhadak जुलाई 2018 में रिलीज हुई थी, जबकि जाह्नवी की वालिदा माजी की खूबसूरत अदाकारा Sridevi मज़कूरा फिल्म की रिलीज से पाँच माह कबल यानी 24 फरवरी 2018 को इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। पहली फिल्म की रिलीज के बाद एक इंटरव्यू में अदाकारा Janhvi Kapoor ने इंकशाफ किया था कि माँ का ख्याल था कि फिल्मों के लिए मेरी जल्द ज्यादा अच्छी नहीं है और मैं बहुत सादा और भोली भाली हूँ, जिसके बायस वो कभी नहीं चाहती थी कि मैं अदाकारा बनूं, बल्कि खुशी फिल्मों में आए। जाह्नवी ने अपनी वालिदा के बारे में कहा कि वो हमारी आरामदेह जिंदगी की ख्वाहिशमंद थी। उन्होंने बताया कि मैं बच्चों की तरह उनके साथ हमेशा रहती थी। जब मैं जागती थी तो सबसे पहले उनका पूछती और जब सोती तो मुझे उनकी जरूरत पड़ती थी। दौरान इंटरव्यू जाह्नवी ने एतराफ किया था कि उन्होंने सिर्फ हाई स्कूल पास किया है और कभी कॉलेज की शक्ल भी नहीं देखी। दिलचस्प बात यह थी कि उनका इंटरव्यू एक क्लासरूम में लिया गया था। स्कूल का माहौल देखकर जाह्नवी थोड़ी परेशान नजर आई और कहा, ऐसा लग रहा है जैसे मैं इम्तिहान देने आई हूँ। याद रहे कि Janhvi Kapoor की नई फिल्म बवाल हाल ही में रिलीज हुई है, जिसमें अदाकारा के काम को बहुत पसंद किया जा रहा है। फिल्म में जाह्नवी ने वरुण धवन की बीवी का किरदार निभाया है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए daily Jang यूट्यूब चैनल और लाइक कीजिए daily jang फेसबुक पेज।